हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Tecno Spark 20C phone में आप लोग incoming call flashlight को कैसे इनेबल कर सकते हो। अगर आपके पास एक Tecno Spark 20C phone है और इस फ़ोन में जो है आपको incoming call flashlight को on करना है। आप लोग चाहते हो कि गाइस जब भी आपके फ़ोन में किसी का कॉल आए तो आपका जो कैमरा का फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक होने लगे। तो मान लीजिए आपका फ़ोन जो यहाँ पर से साइलेंट में है, तो यहाँ पर साइलेंट है कुछ इस तरीके से। तो आपको जो है कैसे पता चलेगा कि आपके फ़ोन में कॉल आ रहा है? अगर आपको फ़ोन को साइलेंट भी रखना है और आपको पता भी करना है कि आपके फ़ोन में कॉल आ रहा है तो आप लोग incoming call flashlight को इनेबल कर सकते हो। अगर फ़ोन साइलेंट भी होगा, लॉक होगा, तब भी जो है जब भी आपके फ़ोन में कॉल आएगा तो आपका जो कैमरा का फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक होने लगेगा। तो कैसे आप लोग इसको इनेबल कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Incoming call flashlight को इनेबल करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है जिससे आप लोग कॉल करते हो। ओपन करने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सबसे ऊपर ही फ्लैश फॉर कॉल्स का, तो इसको आपको on करना होगा। तो इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ये जो ऑप्शन है वो on हो जाएगा और नीचे लिखा हुआ है देख सकते हैं flash will alert continuously when locked, मतलब अगर आपका फ़ोन लॉक होगा या साइलेंट मोड में होगा तो आपका जो कैमरा का फ्लैश लाइट है गाइस वो ब्लिंक होने लगेगा जब भी आपके फ़ोन में किसी का कॉल आएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Tecno Spark 20C phone में incoming call flashlight को इनेबल कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।